जय हिंद साथियों, नमस्कार दोस्तों, मैं ABHAY RATHOUR, हमारे YouTube channel public reaction Abhay Rathore में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली दोस्तों आप लोगों का इंतजार समाप्त हो चुका है और आज सत्रह तारीख है। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों पंद्रह तारीख का इसका नोटिफिकेशन आया था और मैं बात करने वाला हूं दोस्तों Indian Army की, ठीक है। Indian Army अग्निवीर एक ही है, आप समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो पंद्रह तारीख का इसका नोटिफिकेशन आया था और काफ़ी लोगों का मन में डाउट था कि पंद्रह तारीख से ही इसका फॉर्म डाला जाएगा, लेकिन आप सभी को पता चल गया होगा और पता नहीं चला तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसका जो फॉर्म फिलअप करने का डेट है ये सोलह फरवरी 2023 से स्टार्ट हो चुका है और आज सत्रह तारीख है, कहने का मतलब एक दिन हो चुका है। अब आती है पारी इसकी लास्ट डेट की। अब देखिए दोस्तों पूरा वीडियो देखना क्योंकि सिलेबस से रिलेटेड मैं इस वीडियो बना रहा हूँ। सिलेबस आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों जो भाई लोग अग्निवीर के एग्जाम में फेल हुए हैं उनके लिए तो सबसे इम्पोर्टेंट वीडियो है, और जो लोग इससे वंचित है उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। और चलिए मैं पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ, छोटा सा वीडियो रहेगा, पूरा देखना। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो हम कहाँ पहुँचे थे, एग्जाम सिलेबस में, ठीक है। उससे पहले मैं आपको डेट बताने वाला हूँ कि इसकी फॉर्म डालने की लास्ट डेट आपका पच्चीस मार्च है, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि पहले हमको कोई भी प्रकार का फीस नहीं लगता था, ठीक है। जो भी फॉर्म डलवाने का चार्जेस ऑनलाइन वाले जो लेते थे वो तो अलग बात है, वो अपना कमाई लेते थे, ठीक है। लेकिन इस बार ढाई सौ फीस कर दी गई है आपकी ऑनलाइन एग्जाम के लिए। तो दोस्तों ये सबसे बड़ी बात है। खैर कोई नहीं, आर्मी बनना है तो थोड़ा संघर्ष और करना होगा। और इस बार दोस्तों ढाई सौ लग रहा है फॉर्म का, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ इस बार पहले होता क्या था, रैली करवाया जाता था, इस बार नियम चेंज हो गया, ये भी बात आपको पता चल गया होगा। लेकिन सबसे राहत वाली बात यह है मेरे प्यारे भाई बहनों कि इस बार, पिछले बार होता क्या था, स्टेमिना वाले, कहने का मतलब दोस्तों जो शेर बंदा था उसको यदि धोखे से पीछे में रख दिया जाता था तो बच्चे का रैली करने में यानी समय नहीं बच पाता था। लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं है। इस बार बहुत सारा ऐसा, देखिए पहले क्या होता था, आधा से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे फिजिकल में कट के एग्जाम में जाते थे। लेकिन इस बार जितने भी बंदे हैं जो टाइम पास और भीड़ बनाने के लिए और एक दिखावे करने के लिए जो जाते हैं या फिर उनके में कुछ कमी रहती है, वो लोग एग्ज़ाम में कट जाएंगे, उसके बाद उनको फिजिकल में बुलाया जाएगा। कहने का मतलब ऐसा है, जो बंदा इस बार पेपर निकाल लेता है, एग्ज़ाम निकाल लेता है, उसी को फिजिकल में बुलाया जाएगा। ये सबसे बड़ी बात है। तो कहने का मतलब इस बार हमको शेरगिरी एग्ज़ाम में दिलाना है, एग्ज़ाम में दिखाना होगा। उसके बाद जो बचा खुचा है वो फिजिकल में। पिछले बार जितने भी शेरगिरी थी वो हमको फिजिकल में दिखाना होता था, फिर जब जाके वहाँ से निकल जाते थे तब जाके हमको एग्ज़ाम करवाया जाता था। लेकिन इस बार नियम ऐसा है, सबसे पहले हमको तो फॉर्म डालना होगा, ढाई सौ रुपये इसका चार्जेस है, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और सिलेबस भी मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद हम एग्ज़ाम जैसे कि निकाल लेते हैं, उसके बाद हमारा फिजिकल करवाया जाएगा, उसके बाद मेडिकल करवाया जाएगा, तब जाके रिजल्ट आएगी।
अब देखिए दोस्तों, आपका डाउट है कि एग्जाम सिलेबस क्या है। देखिए पिछले मुताबिक, और सबसे बड़ी बात यह है कि दोस्तों आपका कमेंट आएगा, मैं समझ सकता हूँ चालीस हज़ार पोस्ट मैं इसलिए बोला। देखिए Indian Army की वेबसाइट कभी निर्धारित पोस्ट एसएससी जीडी की तरह नहीं करती, लेकिन पिछले भर्ती के मुताबिक डाटा के हिसाब चालीस हज़ार समथिंग बच्चों ऑल इंडिया वैकेंसी ली थी। कहने का मतलब ऑल इंडिया में पिछले भर्ती में, अभी जो भर्ती हुई है दिसंबर में, टोटल यदि हम बात करें तो चालीस हज़ार बंदों को लिया गया है, एक आध दो ज़्यादा। कुछ इसी प्रकार भी चालीस हज़ार इस बार भी लिया जाएगा पिछले डाटा के मुताबिक। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है दोस्तों कि आपका एग्जाम सिलेबस देखिए, पचास नंबर का यदि क्वेश्चन आता है, पचास क्वेश्चन आता है तो आपका एक घंटे का एग्जाम होगा। यदि सौ नंबर का क्वेश्चन आता है, यानी सौ क्वेश्चन आता है, तो आपका दो घंटे का एग्जाम होगा। और इसमें निगेटिव मार्किंग एक बटा चार है। कहने का मतलब यदि आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक नंबर काटा जाएगा। अब इसका सिलेबस देखिए दोस्तों, सिलेबस निर्धारित नहीं किया गया है एसएससी जीडी के मुताबिक, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ Indian Army के एग्जाम में भारतीय सामान्य ज्ञान, भूगोल, ये सब तो पूछा जाता है, इतिहास पूछा जाता है, सन उन। उसके साथ साथ दोस्तों आपका गणित, रीजनिंग, थोड़ा बहुत हिंदी, थोड़ा बहुत इंग्लिश, ऐसा सब मिलावट करके आपका कम से कम पचास नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है पिछले मुताबिक। इस बार नियम चेंज हो सकता है एग्जाम के लिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। लेकिन लगभग इस बार भी समथिंग लग रहा है कि ज़्यादातर पचास ही क्वेश्चन आएगा। तो आशा करते हुए न्यू नोटिफिकेशन आपको बहुत ही पसंद आया होगा। चैनल बना तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों, नमस्कार।